जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लास ट्वेल्व Geography के कुछ मोस्ट VVI Subjective Questions को कराने वाला हूं, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। शुरू करेंगे आज के पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानव भूगोल को परिभाषित कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि इस क्वेश्चन को बहुत बार आपके बोर्ड एग्जाम में रिपीट किया गया है। समझिएगा, मैंने आपको मानव भूगोल के बारे में ऑलरेडी अच्छे खासे टर्म्स बता रखे हैं, लेकिन यहाँ पर मानव भूगोल को आपको परिभाषित करने वाले रैटजेल थे, एल एन सी सैंपल हैं, तो उन दोनों का भी डेफिनेशन आप लोग को ध्यान में रखना है। और सिंपल वर्ड में आप ये डेफिनेशन राइट कर सकते हो, मैं आपको समझा देता हूँ। वैसे आपके जो रैटजेल के अनुसार होता है कि मानव भूगोल जो होता है मानव समाजों और धरातल के बीच संबंधों का एक संश्लेषित अध्ययन है। यानी कहने का मतलब कि जो मानव भूगोल होता है, ह्यूमन Geography, वो मानव समाज, धरातल कहने का मतलब कि पृथ्वी, ये दोनों के बीच का एक संबंध का एक अध्ययन है। ठीक है, क्लियर रहेगा आपका। और फिर या हम ये भी कह सकते हैं कि मानव भूगोल हमारी पृथ्वी को नियंत्रित करने वाले भौतिक नियमों तथा इस पर रहने वाले जीवों के मध्य संबंधों के अधिक संश्लेषित ज्ञान से उत्पन्न संकल्पना है। ये आप लिख सकते हो। या सिंपल वर्ड की अगर बात कर लें तो आप बोलिएगा सिंपल से वर्ड में कि मानव भूगोल विज्ञान का वह शाखा है जिसमें हम मनुष्य तथा वातावरण के संबंधों का क्षेत्रीय आधार पर अध्ययन करते हैं। क्या सिंपल वर्ड में क्या बोलिएगा कि मानव भूगोल विज्ञान का वह शाखा है जिसमें हम मनुष्य तथा वातावरण, यानी कि जो हम लोग हो गए, मनुष्य हो गए और जो हमारा इन्वायरमेंट हो गया, ये दोनों के बीच के पारस्परिक संबंध को, एक संबंध को, एक रिलेशन को क्या करते हैं हम लोग, अध्ययन करते हैं, पढ़ते हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं मानव भूगोल। क्लियर रहेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों, हो सके तो आप अपने नोटबुक पे इसे डाउनलोड भी, थी सॉरी राइट भी कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन टू, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके 2021 के मॉडल पेपर में भी इस क्वेश्चन को मैंने देखा है, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कहता है कि मानव भूगोल के कुछ क्षेत्रों के नाम बताइए, कुछ क्षेत्र का नाम बताना है। तो पहले आपका इसमें से आप किसी का भी नाम, मतलब जितना मन करे उतना आप दे सकते हो, कुछ कराए। अगर यहाँ पर कोई पार्टिकुलर रूप से बात की जाती, कहता है कि चार उप क्षेत्रों के नाम बताइए कुछ, तो आपको चार देना रहता है। लेकिन यहाँ पर करा है कुछ क्षेत्रों के नाम बताइए, तो हालांकि ये टू मार्क्स के क्वेश्चन में आपके एग्जामिनेशन में पूछाते हैं, तो आप चार बता दीजिएगा, तो मतलब आधा आधा करके आपको नंबर दे देगा। ठीक है, यहाँ पर हम लोग करेंगे marking scheme is most important for you, तो थोड़ा सा मार्किंग स्कीम को अपने ध्यान में रखिएगा कि कितना लिखूंगा तो कितना नंबर मिलेगा। व्यवहारवादी भूगोल, सामाजिक कल्याण का भूगोल, अवकाश का भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, लिंग भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल और चिकित्सा भूगोल। सिंपल सा टर्म्स है कि व्यवहारवादी भूगोल में हम व्यवहारों के बारे में अध्ययन करते हैं, सामाजिक कल्याण भूगोल में यह समाज के कल्याण के बारे में, अवकाश भूगोल में यह अवकाश हो गया आपका, सांस्कृतिक में संस्कृति के बारे में, और लिंग भूगोल में जान ही गए आप लोग, ऐतिहासिक भूगोल वही लिंग भूगोल में आप जनसंख्या ये सब पढ़ते हो ना, उसी में आता है। ऐतिहासिक भूगोल में किसी ऐतिहासिक भूगोल की रचना को, और चिकित्सा भूगोल में चिकित्सा के बारे में। तो क्लियर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ज़्यादा समय नहीं लूँगा, फटाफट से कराते चलूँगा। मैं आपको पर डे वीडियो दे रहा हूँ ताकि आपका जल्दी से जल्दी तैयारी हो जाए, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो आपका क्वेश्चन थर्ड है, थर्ड से लेकर शायद फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेवन तक क्वेश्चन आपका क्रियाकलाप से रिलेटेड है और मोस्ट आपके एग्जामिनेशन में ये एकदम कंफर्म है, हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपके एग्जामिनेशन में क्रियाकलाप से क्वेश्चन आता ही आता है, चाहे वो प्राथमिक से आए, द्वितीयक से आए, तृतीयक से आए। तो हालांकि आपके मॉडल पेपर में 2021 का मॉडल पेपर जो जारी किया गया उसमें आपके द्वितीय क्रियाकलाप के बारे में चर्चा किया गया है, तो इसलिए मैंने आपको प्राथमिक क्रियाकलाप के बारे में यहाँ पर समझाने की कोशिश की है ताकि आप आपके एग्जामिनेशन में अगर आ जाए तो आप कुछ ना कुछ तो जरूर लिख पाओ। देखिए कहता क्या है कि प्राथमिक क्रियाकलाप से आप क्या समझते हैं, यानी what do you mean by primary sector, primary activities आप कह सकते हैं। तो सिंपल सा टर्म्स में समझिएगा कि यह सबसे महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है जिसमें मनुष्य प्रकृति यानी जो नेचर है, प्रकृति द्वारा प्रदत्त वस्तुएं यानी प्रकृति जो हमें देती है, यानी नेचुरल जो थिंग्स है, जैसे आपको हासिल करके उसका जीवन यापन करता है, ठीक है। जैसे हम लोग बात कर लें, अगर नेचर की बात कर लें, जो प्रकृति प्रदत्त वस्तुओं की बात कर लें, तो देखिए जो हमारा पशुचारण है, मछली पकड़ मछली पकड़ना है, वनों से लकड़ी काटना, कृषि का खनन, ये सब जो आता है आपका प्राथमिक क्रियाकलाप के अंतर्गत आता है। तो आपको अगर डिफिनीशन किसी भी चीज़ का पूछता है तो उसमें आपको एग्जाम्पल देना अति आवश्यक रहता है। एग्जाम्पल एक या दो आपको देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इस बात का भी आप लोग केयर करेंगे, ध्यान रखेंगे कि हमें एग्जाम्पल भी क्या करना है तो राइट करना है, राइट करना है यानी लिखना है, ठीक ना। बात करते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर। थोड़ा समझ लीजिएगा, या अगर हो सके तो आप कॉपी पर लिखकर इसे याद करने की कोशिश कीजिए ताकि आपके एग्जामिनेशन में ये सब क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। क्वेश्चन फोर कहता है कि प्राथमिक क्रियाकलाप के चार उदाहरण दीजिए। तो हम भैया आपको बताया कि प्राथमिक क्रियाकलाप के अंतर्गत आखेट आपका आ जाता है, भोजन संग्रह, पशुचारण, मछली पकड़ना, वनों से लकड़ी काटना, यानी जितने भी प्रकृति प्रदत्त वस्तुएं जो होती हैं, मतलब एक सिंपल वर्ड में कहा जाए, इसमें जो व्यक्ति होता है प्राथमिक क्रियाकलाप में, ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि जीवन यापन करने के लिए मनुष्य जो होता है प्रकृति प्रकृति पर निर्भर रहता है और ज़्यादा कुछ नहीं करता है। सिंपल सा कृषि the most important things in प्राथमिक क्रियाकलाप में आप बात कर सकते हो। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन फाइव है, ज़्यादा समय नहीं लूंगा, फटाफट से कराऊंगा, बस आप लोग वीडियो को देखते जाइएगा, फॉलो कीजिएगा सभी वीडियोस को क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे क्योंकि जितना भी सब्जेक्टिव मैं पढ़ा रहा हूँ, जितना आपको बना कर आना है आप उतना कंफर्म बना कर आइएगा, ये मेरा आपसे वादा है। जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आज से आपको पाँच दिनों के अंदर में कराने वाला हूँ, इन सभी इन सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चन के कारण आपके मार्क्स इतने ज़्यादा अच्छे आएंगे कि आपका आप बिलीव नहीं कर पाओगे, कहिएगा मैं आपको कंफर्म करता हूँ। और विकल्पों की संख्या आपके पास बहुत ज़्यादा है, सो आप बहुत अच्छा करने वाले हैं दोस्तों। हाँ, मेरा उम्मीद है कि हर बच्चे 90 प्लस करने की कोशिश करेंगे, 90 प्लस करना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन फाइव को हम लोग देखते हैं। द्वितीय क्रियाकलाप से आप क्या समझते हैं, यानी सेकेंडरी सेक्टर कहिए या सेकेंडरी एक्टिविटीज़ कहिए, ठीक है। तो कहता है, मैंने इसके बारे में आपको मॉडल पेपर में बताया था लेकिन इंपॉर्टेंट था तो यहाँ पर मैंने आपको एक बार और डिस्कस करा दिया कि ऐसे क्रियाकलाप जो कच्चे माल या पदार्थ को प्राप्त कर उसमें परिवर्तन या संशोधन करके उसके मूल्य में बढ़ोतरी कर देना ही द्वितीय क्रियाकलाप है। मोस्ट ऑफ the आपके एग्जाम्पल्स हैं, जैसे विनिर्माण आपका हो गया, एक तरह से समझिएगा वे आर्थिक क्रियाएं, वो इकोनॉमिकल एक्टिविटीज जिनमें प्राथमिक जो क्रियाकलाप होता है, जैसे प्राथमिक क्रियाकलाप में आपका कृषि हो गया, पशुपालन, खनन, ये सब जो हो गया, तो इन्हीं से प्राप्त करके उत्पादन क्या करता है, प्राप्त करके उत्पादनों को मतलब एक शक्ति प्रदान करता है मशीनों द्वारा या अपने द्वारा किसी तरह से उसको एक मतलब अधिक उपयोगी वस्तु के रूप में उस, उसे बना देता है। किसे? तो प्राथमिक क्रियाकलाप की वस्तुओं को परिवर्तित करता है, तो उसे द्वितीय क्रियाकलाप कहते हैं। जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल देकर समझाया था कि अगर आप कपास को तंतु में परिवर्तित करते हो तो ये बहुत ही क्या होता है, ज़्यादा महंगा हो जाता है, इससे कपड़े भी बनाए जा सकते हैं। तो यानी कि प्राथमिक क्रिया, ये भी आप दूसरे वर्ड में आप ये भी कह सकते हैं कि प्राथमिक क्रियाकलाप को किसी मशीन द्वारा, शक्ति द्वारा मतलब क्या करना, अधिक उपयोगी बना देना, यही हमारा द्वितीय क्रियाकलाप कहलाता है। उम्मीद करूंगा समझ में आएगा, नहीं समझ में आएगा कमेंट कीजिएगा, समझ में आएगा वेरी गुड लिखिएगा, बोलिएगा कि नेक्स्ट वीडियो लाइए। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन को करते हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट VVI क्वेश्चन है। तृतीय क्रियाकलाप से आप क्या समझते हैं? देखिए हालांकि आपके मॉडल पेपर में 2021 वाले मॉडल पेपर में द्वितीय के बारे में तो बोल दिया है, तो इसलिए मैं आपको अनुमान लगा सकता हूं कि प्राथमिक या तृतीयक ही पूछेगा, ठीक है, लेकिन द्वितीयक भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। क्या ज़्यादा क्या है, थोड़ा सा तो है ही है। तृतीय क्रियाकलाप से आप क्या समझते हैं? तो कहता है कि तृतीय क्रियाकलापों में समाज को दी जाने वाली व्यवसायिक तथा व्यक्तिगत सेवाएं सम्मिलित होती है। इसके अंतर्गत वित्त, बीमा, संचार, यातायात, व्यापार, प्रशासन व अन्य जन सेवाओं को सम्मिलित किया जाता है। देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए क्या है, एग्जाम्पल आप लोग याद रखिए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में भर भर के आते हैं, ठीक है। और उसमें क्या पूछ दिया जाता है, इस तरह से क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा, बोल दिया जाएगा कि संचार जो है आपका कौन सा क्रियाकलाप का उदाहरण है, ऑप्शन दे देगा प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, चतुर्थ। अब कंफ्यूज नहीं होना है, वहां पे आपको फटाफट से बता देना है कि ओ मैंने तो पढ़ा था कि तृतीय क्रियाकलाप जो होता है वो समाज को दी जाने वाली व्यवसायिक तथा व्यक्तिगत सेवा होता है, ठीक है ना, व्यवसायिक तथा व्यक्तिगत सेवा होता है जिसमें सम्मिलित किया जाता है। उसके अंतर्गत कुछ एग्जाम्पल्स भी मैंने पढ़े थे। क्या पढ़े थे भैया? मैंने पढ़ा था क्या कि उसमें आपका बीमा आ जाता है, संचार आ जाता है, यातायात, व्यापार, प्रशासन, अन्य जन सेवाओं को सम्मिलित किया जाता है। थोड़ा आप लोग ध्यान में रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं करा रहा हूं आपको। सेवन नंबर क्वेश्चंस कहता है, देखिए मैं फटाफट से क्यों करा रहा हूं, क्योंकि मैं ये वीडियो मैं आपको रिकॉर्ड करके दे रहा हूं, लेकिन फटाफट से मेरा एक्सपीरियंस क्यों करा रहा हूं, क्योंकि ताकि आप लोग केवल क्वेश्चंस को टच कर पाओ। क्योंकि ये मैं भी जानता हूं कि देखिए हर क्वेश्चंस को याद करना, वर्ड बाय वर्ड याद करना, it is not possible for you and not possible for me, also not possible for me. And मतलब कहा जाता है कि जो भगवान के द्वारा अगर बहुत विद्वान ही होगा ना, वो सभी क्वेश्चंस को याद करेगा। तो अंडरस्टैंडिंग जो होती है ना, स्किल्स का डेवलपमेंट होता है, वो हमें करना चाहिए। हमें किसी भी क्वेश्चंस को समझ लेना चाहिए। अगर आपसे कोई प्राथमिक पूछे तो आप प्रकृति के बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करके बताइए, द्वितीयक पूछे तो थोड़ा सा प्राथमिक से बढ़ के बताइए, और तृतीयक पूछे तो थोड़ा सा द्वितीयक से भी बढ़ के बताइए। तो ऐसे इस तरह से कंसेप्ट को आप ध्यान में रखिए तो आप अच्छा कर सकते हैं। कहता है कि चतुर्थ क्रियाकलाप से आप क्या समझते हैं, ध्यान देंगे थोड़ा सा यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स आपका है कि चतुर्थ क्रियाकलाप जो होता है अनुसंधान, विकास पर आधारित होते हैं और विशिष्टीकृत विज्ञान, प्रौद्योगिकी, कुशलता और प्रशासकीय सामर्थ्य से संबंधित सेवाओं का उन्नत नमूने के रूप में देखे जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर बात की जाए हम लोग तो चतुर्थ क्रियाकलाप में आपके कुछ प्रकार जैसे सूचना का संग्रहण, उत्पादन, प्रकीर्णन अथवा सूचना का उत्पादन भी। तो आप लोग एग्जाम्पल को याद रखिएगा। हाँ, चतुर्थ क्रियाकलाप is most important for your examination, तृतीय क्रियाकलाप is most important for your examination, प्राथमिक क्रियाकलाप is most important. तो ये मत कहिएगा कि मैंने आपको नहीं बताया था, मैंने आपको आगाह नहीं किया था कि ये सब क्वेश्चंस आएंगे। जितना भी क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में है सारे क्वेश्चंस को पहले ही आप टच कर जाओगे, यहाँ से आप टच कर जाओगे। मेरी वीडियोस में आपको सारे के सारे समझिए कि एक तरह से लीक क्वेश्चंस मिल रहा है, सभी के सभी क्वेश्चंस यहीं से आएंगे, गारंटी देता हूँ। एट नंबर क्वेश्चन कहता है कि पंचम क्रियाकलाप क्या है। हाँ, एक आध दो क्वेश्चंस ऐसे रहते हैं जो आपको नहीं मिल सकते हैं, मैं कंफर्म करता हूँ ना, तो मैं कुछ लगा बजा कर मैं बताऊंगा, केवल आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो समझिए। और क्वेश्चन गेस किया गया है तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। पंचम क्रियाकलाप क्या है, यानी फिफ्थ, जिसे आप लोग टर्सरी के बाद क्या होता है, टर्सरी के बाद क्वाटरनरी होता है, तो क्वाटरनरी मतलब चतुर्थ होता है। और बात यहाँ पर की जाए पंचम क्रियाकलाप की, तो कहता है कि पंचम क्रियाकलाप वे सेवाएं हैं जो नवीन एवं वर्तमान विचारों की रचना, उनके पुनर्गठन और व्याख्या, आंकड़ों की व्याख्या तथा प्रयोग तथा नई प्रौद्योगिकी का मूल्यांकन पर केंद्रित होती है। सबसे पहली बात कि अगर मान लीजिए डिफिनीशन आपको नहीं याद है तो कम से कम आप हर एक क्रियाकलाप का कुछ ना कुछ उदाहरण याद रखोगे। जैसे आपका प्राथमिक क्रियाकलाप में कृषि हो गया, आखेट हो गया, ये सब आप लोग याद रखिएगा। द्वितीय क्रियाकलाप में आपका विनिर्माण हो गया, तृतीय क्रियाकलाप में सेवाएं, ये सब जो आपको मैंने बताया, संचार, ये ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए मायने रखेगा। और पंचम क्रियाकलाप की बात की जाए तो पंचम क्रियाकलाप में कुछ एग्जाम्पल आपके ये हैं, आंकड़ों की व्याख्या, पुनर्गठन और व्याख्या, नई प्रौद्योगिकी के मूल्यांकन पर केंद्रित होती है। तो ये सब आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन करता है क्वेश्चन नंबर नाइन कि चार पंचम क्रियाकलापों का उल्लेख कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट, 2018 के एग्जामिनेशन में इस क्वेश्चन को पूछ दिया गया। मैं कब से कहते आ रहा हूं कि आपको क्या करना है, हर एक क्रियाकलाप का उदाहरण याद करते या उदाहरण कम से कम याद कर लेना है, ठीक ना, हर एक क्रियाकलाप का उदाहरण याद रखना है। देखिए चतुर्थ क्रियाकलाप में थोड़ा सा आप लोगों को कन्फ्यूजन होता होगा, तो थोड़ा सा समझ लीजिएगा। चतुर्थ क्रियाकलाप में आप लोगों को थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है, मुझे भी थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता था पहले जब मैं आपके जैसा class 12th में था तो, तो समझिएगा। चतुर्थ शब्द से तात्पर्य होता है कि उन अधिक बौद्धिक व्यवसायों से जिनका दायित्व क्या होता है, सोचना होता है, शोध करना होता है, तो इसे चतुर्थ कहते हैं। ये आप लोग ध्यान से ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट बात आती है हमारे जो क्वेश्चन हम लोग कर रहे थे नाइन नंबर को, देखिए एग्जामिनेशन टाइम नो प्रेशर, अच्छे से पढ़ना है, ध्यान से पढ़ना है, केंद्रित करके पढ़ना है, प्री फुल फ्री माइंड में पढ़ना है, ठीक है। नाइन नंबर क्वेश्चन कहता है कि चार पंचम क्रियाकलापों का उल्लेख कीजिए। कहता है कि नीति निर्धारण और निर्णय स्तर के सर्वोच्च स्तर की क्रियाकलाप को पंचम क्रियाकलाप कहते हैं। उदाहरण आपके हो गए शोध एवं विकास सेवाएं, मेडिकल ट्रांसक्रिप्शन, कॉल सेंटर और आंकड़े एकत्र करना। शोध का मतलब समझते हो, medical transcription is the very मतलब सिंपल सा टर्म्स है, कॉल सेंटर सभी को पता है, और आंकड़े एकत्र करना मतलब स्टैटिस्टिक्स को बनाना।
टेन नंबर क्वेश्चन थोड़ा सा लॉन्ग के लिए आपके इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लॉन्ग में इन सभी क्वेश्चंस को पूछा जाता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कहता है कि मानव भूगोल के विषय क्षेत्र पर एक टिप्पणी लिखिए। मैं पर डे आपको आज ही मैं आपको तीन चार वीडियो दे दूंगा Geography का, आप लोग देख लीजिएगा, इसीलिए मैं आपको कम समय में ज़्यादा वीडियो देने की कोशिश कर रहा हूँ। मानव भूगोल के विषय क्षेत्र पर एक टिप्पणी लिखना है, तो कहता क्या है, सबसे पहले तो हम लोग जान चुके हैं कि मानव भूगोल रैटजल के अनुसार क्या होता है, एल एन सी सैंपल के अनुसार क्या होता है, सिंपल वर्ड में क्या होता है। सिंपल वर्ड में कह सकते हो कि मानव भूगोल विज्ञान है, वह विज्ञान है जिसमें हम मनुष्य तथा वातावरण के संबंधों का अध्ययन करते हैं, ठीक है। अब फिर यहाँ पर कहता है दोस्तों कि मानव भूगोल के विषय क्षेत्र पर टिप्पणी लिखिए, तो समझिएगा मानव भूगोल जीवन के, मानव जीवन के सभी तत्वों तथा अंतराल जिसके अंतर्गत वे घटित होते हैं <clears throat> मध्य संबंध की व्याख्या करने का प्रयत्न करती है। इस प्रकार मानव भूगोल की प्रकृति अत्यधिक अंतर्विषयक है। पृथ्वी तल पर पाए जाने वाले मानवीय तत्वों को समझने व उनकी व्याख्या, हाँ तो क्या हम लोग करते हैं, उनकी व्याख्या करने के लिए मानव भूगोल सामाजिक विज्ञानों के सहयोगी विषयों जैसे सामाजिक विज्ञान, मनोविज्ञान, कल्याण अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, मानव विज्ञान, ये सब का क्या है, तो एक मतलब एक विषय क्षेत्र बन गया है। आप लोग ध्यान में रखिएगा, सिंपल सा टर्म्स में आप लोग इसे आप लिख सकते हो, जो मन करे वो लिखिए, जो, जो मतलब जितना आप कंसेप्ट आपके दिमाग में वही को लिखिए, उसी को लिखिए। ज़्यादातर टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, जितना आप लोग पढ़ चुके हैं उसी में से लिखना है, कोई नया चीज़ नहीं पढ़ना है। हाँ, ये एक इंपॉर्टेंट है, मैंने आपके 2021 के मॉडल पेपर में कुछ ऑब्जेक्टिव को देखा था जो मुझे डिफिकल्ट डिफिकल्ट टाइप लगे थे। जैसे कहा जाता है, ऐसा पूछ दिया था कि सैन्य विज्ञान का, सैन्य विज्ञान किस भूगोल के अंतर्गत आता है, जनांकिकी किसके, अर्थशास्त्र किसके, तो इससे थोड़ा सा आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन इलेवन नंबर कहता है कि मानव भूगोल जो होता है वो किस प्रकार अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंधित है। मानव भूगोल के सारे के सारे क्वेश्चन इस वीडियो में आपको क्लियर मैं कर दूंगा। तो मानव भूगोल का सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, मनोविज्ञान, म-, जितना भी मानव भूगोल का सामाजिक विज्ञान है उसके बारे में लिख देना है। जनांकिकी हो गया, ग्रामीण संसाधन, अर्थशास्त्र, औद्योगिक अर्थशास्त्र, व्यावसायिक अर्थशास्त्र, वाणिज्य, पर्यटन, ये सब आपको लिख देना है। इसका Pdf मैं आपको टेलीग्राम पर दूंगा ही दूंगा, तो आप वहां से समझ लीजिएगा, ठीक ना, क्लियर कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं किया जाता है क्योंकि आपके पास समय कम है, तो थोड़ा मतलब समय का इंपॉर्टेंट भी मुझे समझना है। ट्वेल्व कहता है कि मानव भूगोल का क्या महत्व है। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है, इसे मैं आपको समझाता हूँ। अब देखिए, मानव कहने का मतलब होता है कि हम लोग, ठीक है, और भूगोल का कहने का मतलब होता है भूगोल। तो कहता है यहाँ पे कि पृथ्वी पर मानवीय लक्षणों के अध्ययन को मानव भूगोल कहते हैं। गांव, शहर, नहरें, सड़क, रेल, कृषि, उद्योग आदि सभी मनुष्य द्वारा बनाए गए हैं और मानवीय संस्कृति का नेतृत्व करते हैं। मानव जीवन पर प्रकृति का गहरा, बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। तो यही मानव भूगोल का महत्व है। और आपके एग्जामिनेशन के लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है कि मानव भूगोल में प्रकृति का क्या मतलब एक तरह से विशेषता है, तो इसे भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो 12 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आज आपको इस वीडियो में कराया। फिर से मिलेंगे हम लोग लगातार तुरंत इस वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए उसमें भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। अभी आपका बहुत सारा अभी आपका बचा हुआ है, जैसे आपको लौह अयस्क से कुछ क्वेश्चंस कराने हैं, अयस्क से कुछ क्वेश्चन कराना है, कुछ आपको जैसे संचार उंचार से हो गया, इन सभी टॉपिक से आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराना है। ये तो आपका लगभग फर्स्ट से लेकर कुछ चैप्टर्स के थे जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care all of you. अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, जल्द ही अपलोड होगा।